सद्धगुरू, इन दिनों बहुत से लोगों को थाराइड प्रॉब्लम्स हो रही है हॉईपो थाराइड या हैपर थाराइड आयोडीन वाला नमक खाने के बावजूत थाराइड प्रॉब्लम्स आम हो गई है इन प्रॉब्לים के बढ़ने की वज़़य क्या है? क्या ये भी डाइबिटीज या हाइपर टेंशिन की तरह स्ट्रेस रिलेटेड हैं? क्या हम हट योग या क्रिया के अभ्यास से या ईशा योग केंदर जैसे प्राण प्रतिष्ठित स्थान पर आकर इन हालातों में सुधार ला सकते हैं? इससे बाहर निकलने के लिए हम कौन सी चीज़ें कर सकते हैं? बहुत से लोगों ने हटियों के अभ्यास के जरीए से छुटकारा पाया है किसी प्राण प्रतिष्ठित स्थान में होने से निश्चित रूप से फायदा होता है लेकिन ये थायरोइड इंबैलेंस काफी ज़ादा लोगों को होने लगा है देखिए हमें इसे समझना होगा आप जिसे थायरोइड कह रहे हैं योग में हम इन ग्रंथियों को इस तरह से नहीं देखते लेकिन मेडिकल द्रिष्टी से आप जिसे थायरोइड कह रहे हैं वो आपके भीतर एक ऐसा सिक्रीशन या सराव है जो आपके सिस्टम को कैलिबरेट करता है हर रोज ये तै करता है कि कितना पाचन होना चाहिए कितनी उर्जा पैदा होनी चाहिए कितना फैट पैदा होना चाहिए कितनी मान स्पेशी बननी चाहिए हर चीज ये आपके शारिरिक सनरचना को संतुलित करने की कोशिश करता है आपके शरीर की सनरचना आपकी मनोवज्ञानिक सनरचना से गहरा संबंद रखती है आज आपको ये दिखाने के लिए परियाप्त प्रमान मौजूद है कि अगर आप यहां बैट कर पहाड के बारे में सोचते हैं तो आपकी ग्रंथियां एक तरह से काम करेंगी अगर आप शेर के बारे में सोचते हैं तो ये किसी और तरीके से काम करेंगी अगर आप समुद्र के बारे में सोचते हैं, तो ये किसी और तरीके से काम करेंगी. अगर आप किसी आदमी या औरत के बारे में सोचते हैं, तो ये किसी और तरीके से काम करेंगी. बस एक विचार. और कुछ नहीं. पहार से कोई संपर्क नहीं, शेर से कोई संपर्क नहीं, आदमी, औरत या समुद्र से कोई संपर्क नहीं, बस एक विचार ही ग्रंतियों के काम में उतार-चड़ाव ले आएगा। मैं कह रहा हूँ कि ये सिस्टम इतना शांदार और सटीक है कि ये आपको अच्छी हालत में रखने के लिए हर चीज को संतुलित करने की कोशिश कर रहा है। आपके साथ समस्या ये है कि आपको एक बैल गाड़ी चाहिए क्योंकि आप वो खोई वी कड़ी हैं, आपको बैल गाड़ी चाहिए लेकिन उन्होंने आपको एक शांदार अंत्रिक्ष यान दे दिया। अगर आप इसे बस छू लेते हैं, तो बुम्, सिस्टम में कई तरह की लहरे पैदा हो जाती हैं। अगर आप बस ऐसे देखते हैं और इस पेड़ के बारे में एक राय बना लेते हैं, तो इसमें कई तरह के राशायने एक और दूसरे बदलाव आ जाएंगे। ग्रंतियों के काम करने का तरीका बदल जाएगा आप जहां कहीं भी हो, मुंबई में हो, नियॉक या लंडन में हो या जहां भी हो, जिन जगहों पर आप चल फिर रहे हैं बस उस परिस्थिती पर गौर कीजे शायद सामाजिक तोर पर आप उन चीजों के आदी हो गए हैं लेकिन जिस तरह के महौल में आप चल फिर रहे हैं उस पर गौर कीजे, कितनी तरह की चीजें वहां हो रही हैं उन में से कुछ भी इस जीवन के लिए अनुकूल नहीं है हो सकता है कि आपको इनकी आदत पड़ गई हो शायद अब आप उन शहरों से बाहर न रह पाएं वो एक अलग बात है लेकिन वो जीवन जो आप हैं वो उस तरह का महौल नहीं चाहता तो आपके भीतर जो बहुत से बदलाव हो रहे हैं वो आपके हित में नहीं है ग्रंथियों का ठीक से काम न करना तो बस एक नतीजा है ग्रंथियों के बहुत ही परिश्कृत कारियों में से एक चीज है थायरोईड ये आसानी से पता चल जाता है सबसे पहले आपके शारेरेक और मनोवेग्यानिक पैरामीटर सामाने से थोड़े बदल जाते हैं गर्बडी की वज़े से और तूसरा आयाम उस गर्बडी का जो आपके भीतर से हो रही है आपके खुद के मनोवेग्यानिक पैर्टर्न गर्बडी का एक और आयाम ये है कि आपके भीतर किस तरह का भोजन जा रहा है आज आप ऐसी कोई चीज नहीं खा सकते, जो रासाइनिक तौर पर प्रदूशित नहों, अगर आप काफी और्गानिक भोजन खा रहे हैं, तो बस वो और्गानिक केमिकल से इस्तमाल कर रहे हैं, हालात ऐसे हो गए हैं, कुछ ऐसा खाना बहुत मुश्किल है, जो किसी जंगल में उगा हो, और आप बस उसे तोड़ कर खा सकें, ऐसा बहुत बहुत कम होता है, ऐसे लोगों का प्रतिशत न के बराबर है, जो उस तरह की चीज़ें खा सकें, अब सब कुछ बाजार से आता है, और बाजार में सब कुछ जादा मात्रा से तै होता है, न की कॉलिटी से, और ये भी इस देश में, ये सारी चीज़ें अब खत्म हो गई है, मेरी दादी मा, हर दिन वो सबजी वाले, वो घर में टोकरी लेकर आते थे, सुबह सुबह ही उन्होंने खेट से सबजी तोड़ी होगी, और साड़े साथ आठ बज़े तक वो हमारे दरवाजे पर होते थ तो दादी मा सबजीयों को देखती थी, जब उन्हें खरीदना होता था, तो वो सबजी वाले को सबजी चूने भी नहीं देती थी, वो ही इसे तोड़ कर लाएं, वो बिल्कुल ताजी हैं, लेकिन अगर उसे तराजू में रखना हो, या उन्हें उसमें से एक, दो, तीन, पिंचार करके चुनना हो, तो वो उन्हें सबजी को चूने नहीं देती थी, तुम मेरी सबजीयों को हाथ मत लगाओ, ऐसा बैक्टीरिया से बचने के लिए नहीं था, वो नहीं चाहती थी, कि वो आदमी ये औरत, उन सबजीयों को चूए, जिन्हें उनके बच्चे और न मौझूद नहीं है, तो आपको अपनी ग्रंथियों को ठीक रखने के लिए गोलियां खानी पड़ेंगी, और गोली निगलने से इनमें संतुलन नहीं आने वाला, आप इसे दबा सकते हैं, आप इसे सही संतुलन में नहीं ला सकते, ये नहीं होगा, क्योंकि हर दिन ये अल आप मशीन है इस खराबी के साथ मशीन की ये खराबी कई तरह से जाहिर होगी और आपको इसका पता तभी चलेगा जब आप इसे हद के पार ले जाएंगे जब आप बहुत सीमित जीवन जीते हैं तो ये जाहिर नहीं होता ये कुछ ऐसा है देखिए अगर आपकी कार का टाय सकते हैं अगर आप 200 किलो मिटर प्रती घंटे की रफतार पर हैं और तब अगर टायर पंचर होता है तो आप जानते हैं कि आप सडक से बाहर उड़ जाएंगे तो बस यही बात है अगर इन सब चीजों को ठीक से संभाला गया है अब अगर आप अपने जीवन को एक काफी साधा उचेस तरपर काम करने के लिए ले जाते हैं तो भी आराम से चलेगा उस संतुलन को लाए बिना अगर आप अपने जीवन की गती बढ़ाते हैं तो यह डगमगाने लगेगा आप अपने आसपास हर दिन ऐसा होते देखते होंगे तो अपने जीवन में उतनी लागत लगाने के लिए खैर आप अपने शहर को छोड़ कर जंगल में रहने नहीं जा सकते आप अपने महौल को छोड़ कर दूर नहीं जा सकते आपको कम से कम खुद को इतना सक्षम बनान कि उन चीजों का आप पर जादा असर ना हो, वैसे भी इनका असर तो होगा, लेकिन सवाल है कि कितना, कितना असर होगा, कम से कम अपने घर में, अपने आसपास कुछ पौधे लगाईए, अगर खुली जगे ना हो, तो अपने कमरे में ही लगा लीजिये, हो सकता है कि ये थो कि आपको थोड़ी सूरज की रोशनी मिले, हाँ, ऐसा ना हो कि घर हर तरफ से बंद हो, और हर समय बस एक एसी बरररर करता रहे, ये भी एक चीज है, आपके आसपास मौझूद ध्वनियों की गूंज, इस शरीर को पूरी तरफ से जगजोर रही है, हर समय बरररररररररररर खास कर जब मैं देश से बाहर होता हूँ, खास कर अमेरिका में, यूरोप में भी, वहाँ थोड़ा बहतर है, लेकिन अमेरिका में हर समय कुछ न कुछ गूंजता रहता है, हर समय, जब मैं यहाँ आता हूँ, तो लगता है, बस पिलकुल शान्त, जो आपको जीवन्त बना जब हर चीज गूंजती रहती है, तो आप बस पुफ, जादा दर लोग इसके प्रती जागरुक नहीं है, लेकिन ये उनके साथ हो रहा है, उनके दिन में आठ घंटे सोने से ये साफ साबित होता है, ऐसा इसलिए हो रहा है, क्योंकि वो अपने प्राकृतिक वातावरन में नहीं रह रहा है, वो सो कर खुद को सुरक्षित रखने की कोशिश कर रहा है, तो खुद को बिमारी से बचाने के लिए, खुद को मानसिक रोगों से बचाने के लिए, खुद को हर तरह के संतुलन से बचाने के लिए, आप दिन में आठ दस घंटे की नीन लेते हैं, यानि जीवन के हल को खोज रहे हैं हम यहीं रहना चाहते हैं जिन्दा और पूरे हल के साथ तो अगर ऐसा होना है तो आप शायद आप थोड़े अजीब लगें मुझे भी आप अजीब लगेंगे लेकिन आप जहां सोते हैं वहाँ कुछ पौधे लगा कर रख सकते हैं जब आप चलते हैं तो आपको इंसानों के अलावा दूसरे जीवनों के प्रती हमेशा जागरुक रहना चाहिए जाधा तर लोग इंसानों के प्रती ही जागरुक नहीं होते तो मैं आपको याद दिला रहा हूँ आपको हर उस चीज के प्रती जागरुक रहना होगा जो जीवित है एक पेड, एक पौधा, एक घास का तिनका, एक कूदता हुआ ठिडड़ा और आपके पास से गुजरने वाले वो लोग जिन्हें आप पसंद नहीं करते हर तरह की चीज़ें हर चीज के प्रती आपको जिन्दा होना चाहिए वो ये बोलने की जरुवत नहीं है ओ मुझे इस पेड से प्यार है आपको पेड से प्यार करने की जरुवत नहीं है आपको उससे पोशन लेना होगा जीने का केवल यही तरीका है आप पसंद करें या ना करें, वो अभी आपको पोशन दे रहा है अगर आप ये सचेतन होकर करते हैं, तो हर चीजे बहतर काम करेंगी अपने आसपास की हर चीज के प्रती जीवन्त होना बिना किसी बेदबाव के ऐसी साधारन चीज आपके थायरोइड की समस्या को संतुलित कर सकती है बेशक, सुबह, हट योग तो है ही, क्रियाएं भी हैं ये सभी चीजे निश्यत रूप से मदद करेंगी और शक्तिशाली रूप से प्रान प्रतिश्थित स्थान भी है कई चीजे हैं एक मुख्य कारण ये है कि इनसान कम और कम सक्रिये होते जा रहे हैं जैसे जैसे तकनीक का विकास हो रहा है एक दिन में औसतन एक औसत इनसान पिछली पीडियों के लोग कितनी जादा शारीरिक मेहनत किया करते थे और अभी हम सब जितनी शारीरिक मेहनत कर रहे हैं वो बहुत ही कम है इतने कम स्थर की सक्रियता के साथ सिस्टम में संतुलन रखना मुश्किल है तो थोड़ा सा संतुलन होने पर आप जाकर बिस्तर पर मत लेटिए अगर आप थोड़ा संतुलन महसुस कर रहें तो आपको ठेर सारे काम में कूद पढ़ना चाहिए जहां भी जोश और उत्साह के साथ कोई काम चल रहा हूँ आपको उस काम में कूद पढ़ना चाहिए और उससे जादा और जादा कीजे अगर आप बीमार महसूस कर रहे हैं, तो जादा से जादा काम कीज़े, वाकई, क्योंकि जिस पल आप पीछे हटते हैं, आप बीमारी को मश्बूत बनाते हैं, अगर आप बहुत जादा बीमार हैं, तो वो अलग बात है, वरना आपको, हम असल में ग्रंतियों की कई तरह की गड़बडियों की बात कर रहे हैं। शरीर से काम लेना एक आसान समाधान है। शरीर से काम लेना यानि जो लोग नियोक में रहते हैं मैं आपको बता रहा हूं। काम लेने का मतलब यह नहीं कि आपके पास कलाई पर वो हेल्थ बैंड है। 10 स्टेप्स 12 स्टेप्स कोशिश कीजिए। क्यों नहीं। आपने कभी किया नहीं। आपके साथ यही तो समस्या है। जब आप जाएंगे तो मैं देखना चाहता हूं कि चुकि आप घास पर चलने जा रहे हैं। बहतर होगा कि आप टिडडे की तरह चलें। आप देखेंगे आपके अंदर कितनी जीवनतता आ जाएगी। मूल रूप से आपकी बुन्यादी समस्या यह है कि आप अपने जीवन के बारे में कुछ जादा ही गंभीर हो गये हैं। तो हमें आपको दुबारा याद दिलाना होगा कि वैसे भी आप मर जाएंगे। तो इस बारे में इतना गंभीर मत होई है क्योंकि इसे खत्म होने में समय नहीं लगेगा। आपको पकड धीली करनी होगी। अगर अभी आप पकड धीली कर देते हैं तो आखरी सीन अलग हो सकता है। वरना लोग आपको देखेंगे आपके साथ होने वाली ये बहुत बड़ी बात होगी। आपने पकड धीली कर दिये। अभी से अगर आप पकड ढिली कर दें, तो आप देखेंगे कि आपका जीवन बहुत शांदार होगा.